दोस्तों, आप सभी का Only Top Study में स्वागत है। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखने वाले हैं 7 अगस्त की करंट अफेयर, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होती है। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है दोस्तों, और सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप चाहते हैं कि रेगुलर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि जैसे वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों थोड़ा सा डिसअपॉइंट हूँ मैं एक चीज़ को लेकर के, बहुत सारे बच्चे वीडियो देखते हैं लाइक नहीं करते और बहुत सारे बच्चे शेयर नहीं करते। देखिए अपनी वीडियो कम से कम 5000 व्यूज़ तो दो-, दोस्तों डिजर्व करती है, तो कम से कम 5000 व्यूज़ तक पहुँचाने में थोड़ी सी मदद करिए। मैं एक भी दिन मिस किए बिना मैं आपके लिए 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ, तो आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइए। देखिए इंपॉर्टेंट है, कुछ ऐसी चीज़ शेयर नहीं करा रहा हूँ आपसे, कुछ खराब चीज़ें शेयर करा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने किसी भी दोस्त को शेयर करोगे वो thank you जरूर बोलेगा आपको, ठीक है। तो प्लीज़ शेयर जरूर किया करें अपने दोस्तों के साथ में और ग्रुप में भी। चलिए शुरू करते हैं, और आज की वीडियो को शुरू करने से पहले क्वेश्चन ऑफ the day का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। भारत में चाय बोर्ड कहाँ स्थित है मेरे प्यारे दोस्तों, इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। इस वीडियो के एंड में मैं आपको इसका आंसर बता दूंगा। चलिए जी शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हाल ही में राष्ट्रीय राजमार्गों की गुणवत्ता परीक्षण के लिए किसे चुना गया है, यानी कि किस राज्य को चुना गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उड़ीसा राज्य को, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा पहले से ही तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन है, कौन सा देश अक्टूबर 2022 में यूएनएससी आतंकवाद विरोधी समिति की बैठक की मेजबानी करेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, क्योंकि इसकी मेजबानी करने वाला है अपना भारत, यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। ठीक है, इसमें 15 देश होंगे दोस्तों, जिसमें अमेरिका, चीन और रूस भी शामिल रहने वाले हैं। चलिए जी अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका, और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के अगले उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए मतदान कब होने वाले हैं? तो अभी उपराष्ट्रपति के चुनाव होंगे दोस्तों, जैसे कि अभी राष्ट्रपति के संपन्न हो चुके हैं, और हमारे देश की नई राष्ट्रपति कौन बनी है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा पाँच, सॉरी छः अगस्त को हो गए, 6 अगस्त 2022, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक, अ, लाइट दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस दोस्तों 5 अगस्त को मनाया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। 1 अगस्त को दोस्तों मुस्लिम महिला अधिकार दिवस मनाया गया था और 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई थी। ये भी पॉइंट दोनों आप नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में जुलाई माह में भारत की तीसरी सबसे, अ, बड़ा कोयला आपूर्तिकर्ता कौन बना है?
तो इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों क्या हो जाएगा राइट आंसर? बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं अगर आप लोगों ने रूस आंसर लगाया है, यानी कि पांचवें का राइट आंसर दोस्तों आपका बी रहने वाला है। अगला क्वेश्चन बनता है दोस्तों आपका, सॉरी, हाल ही में आ, मिथिलेश चतुर्वेदी का निधन हुआ है, वे कौन थे दोस्तों? आप इन्हें सभी लोग जानते ही होंगे। तो मिथिलेश चतुर्वेदी ये एक दोस्तों अभिनेता थे, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ बनाया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप मार्क कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो राइट आंसर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, मुरली श्री शंकर ने 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में पुरुषों की लंबी कूद स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, क्योंकि ये पहली बार जीता गया है दोस्तों। रजत पदक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। मुरली श्री शंकर राष्ट्रमंडल खेलों में पुरुषों की लंबी कूद में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। ये क्वेश्चन इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन पदभार ग्रहण करेंगे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी को पता होना चाहिए और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल जस्टिस यू यू ललित, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर दोस्तों बी हो जाएगा। हर एक स्टूडेंट याद रखिएगा और बिल्कुल अपडेटेड रहिए दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश में मंकी पॉक्स के प्रकोप को सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया गया है? तो ये आपका जल्दी से आंसर बताएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही दोस्तों, ये अमेरिका में घोषित किया गया है, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में फिनटेक प्लेटफॉर्म भारत के नए सीएफओ कौन बने हैं? भारत पे के नए सीएफओ कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? नलिन नेगी, यानी कि ऑप्शन ए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है, आ, हाल ही में किसने लेजर निर्देशित एटीजीएम का सफल परीक्षण किया है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों। बिल्कुल जी, यहाँ पर ये क्या है, डीआरडीओ ने, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। दोस्तों डीआरडीओ के बारे में जितनी भी नॉलेज आपको है नीचे कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरा, विरासत वेधशाला में शामिल किया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल सही उत्तर किया अगर आप लोगों ने बिहार राइट आंसर लगाया है तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने दूरदर्शन के धारावाहिक स्वराज भारत के स्वतंत्र संग्राम की समग्र गाथा का शुभारंभ किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर क्या है? अमित शाह दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में पाकिस्तान सेना के लिए लेफ्टिनेंट जनरल को क्वेटा में बारहवीं कोर कमांडर के तौर पर नियुक्त किया गया है, तो किसको किया गया है दोस्तों ये आपसे आ, आपको बताना है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आसिफ गफूर को, यानी कि बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में स्वदेशी रक्षा उपकरण विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने डीआरडीओ के साथ साझेदारी की है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर है और राइट आंसर हो जाएगा आईआईटी रुड़की, यानी कि सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा सोलहवें क्वेश्चन का। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन भूमिपुत्र का शुभारंभ किया है? तो हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन भूमिपुत्र का दोस्तों शुभारंभ किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होने वाला है असम, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन बनता है कि सेमीकंडक्टर उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने चिप्स बिल पारित किया है? देखिए ये, ये जो सेमीकंडक्टर चिप है इसकी काफ़ी शॉर्टेज चल रही है पिछले एक साल से, तो यहाँ पर ये जो इसका बिल एक पारित किया गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका ने, ठीक है, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? देखिए पिछले तीन से चार महीने में कई बार रेपो रेट बढ़ चुका है और रेपो रेट बढ़ के अब कितना हो गया है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 5.4, यानी कि बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय पैरा पावर लिफ्टर सुधीर ने 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में पुरुषों के हैवी वेट में फाइनल में कौन सा पदक जीता है? तो इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों क्या हो जाएगा राइट आंसर? अरे वाह, बिल्कुल सही है, स्वर्ण पदक अगर आप लोगों ने आंसर लगाया है तो ए यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। ऑलराइट, तो ये थे आपके 20 क्वेश्चन। अब एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं दोस्तों होमवर्क के लिए, और ये क्वेश्चन है कि बजरंग पूनिया, साक्षी मलिक और दीप, दीपक पूनिया ने कॉमनवेल्थ गेम 2022 में कौन सा मेडल जीता है? तीनों ने एक ही मेडल जीता है दोस्तों, मतलब एक ही, एक सिंगल मेडल नहीं, मतलब तीनों ने गोल्ड, सिल्वर या ब्रॉन्ज में से एक ही मेडल जीता है, तीनों ने सेम। तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कौन सा मेडल जीता है, और बाकी रिवीजन क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने कल की वीडियो में कराया था। और क्वेश्चन है द लाइन नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर कहाँ स्थापित किया जाएगा? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आंसर सभी को बताना है कि कहाँ पर स्थापित किया जाएगा। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर भी बता देते हैं।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, भारत में चाय बोर्ड कहाँ पर स्थित है, ये क्वेश्चन था आज का क्वेश्चन ऑफ the day में। तो राइट आंसर कोलकाता हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको ये सेशन पसंद आया है तो लाइक करिए और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने हर एक ग्रुप में दोस्त को, भाई को, बहन को, जो भी आपके साथ तैयारी करता है उस तक इस वीडियो को जरूर पहुंच-, पहुंचाएगा दोस्तों। सबको पसंद आने वाली है क्योंकि 10 मिनट में 20 करंट अफेयर, जो कि अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो करंट अफेयर दोस्तों आपको कहीं से भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, या फिर आप कहीं भी करंट अफेयर पढ़ते हैं एक बार इस वीडियो को जरूर देख लिया करें क्योंकि इसमें 20 क्वेश्चन होते हैं। ट्राई तो करके देखें ना कि पूरे दिन में पढ़ने के बाद में कितना याद रख पा रहे हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिएगा। मिलते हैं फिर कल की वीडियो में। Thank you so much, bye bye everyone, take care.